बिवाडी के UIT फेश धर्ड थाना पुलिस ने साथलका गाउं से घरेलू सिलेंडरों से बरे एक टेम्पो को जब्त किया है ताना परभारी विजंदर सिंग ने बताया कि साथलका गाउं में एक टेम्पो में अवैद रूप से घरेलू एलपीजी सिलेंडर भरे हुए थे जिनके बारे में चालक से पूछताश की गई तो वह संतोष्टी पूर्ण जवाब नहीं दे पाया और ना ही इस समन्द में कोई कागजात पेश किये गए जिस पर टेम्पो को जब्त कर लिया गया टेम्पो में हर्यान से लाए गए 38 सिलेंडर भरे हुए थे पुलिस ने मामले की जानकरी रसद विबाग को दे दी है और तीस में से 20 सिलेंडर जो हैं बरे हुए परतित हो रहे हैं जिता 18 सिलेंडर जो हैं वो देखने पर खाली लग रहे हैं